Hey guys, welcome to the love and light 369 tarot. कैसे हैं आप सभी? आई होप गाइस आप सभी एकदम अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। सो गाइस, रीडिंग के टॉपिक है CUREEN FEELINGS, करंट एनर्जी क्या है आपके पार्टनर की। लेट्स सी, देख लेते हैं क्या एनर्जीज आती हैं। सो, uh, यहाँ से एनर्जी ऑरिकल से हम सबसे पहले देखेंगे। और मैं गाइस थोड़ा सा ना आप पेशेंस बना करके रखिएगा, ठीक है। मैं पहले पूरे कार्ड्स निकालना चाहूँगी, देन फिर मैं आपको बताऊँगी। ओके, सो प्लीज़ थोड़ा सा पेशेंस बना करके रखिएगा। देखते हैं क्या आती है आपके पार्टनर की करंट एनर्जी। अभी की करंट एनर्जी क्या है, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। अभी की करंट एनर्जी क्या है, please universe guide me. Okay, अभी की करंट एनर्जी क्या है, please universe guide me. All right, bottom of the deck से है एप्रिसिएशन। लेट्स सी गाइस, यहाँ से एक बार हम देख लेते हैं यहाँ पर, अ, से क्या आता है। एंड देन ओके, दो कार्ड से आना चाहते हैं। बॉटम ऑफ द डेक से है द बर्डन। ऑल राइट, टैरो से देख लेते हैं एक बार यहाँ से क्या एनर्जीज आती हैं। प्लीज़ गाइस पेशेंस थोड़ा सा बना करके रखें, फिर डिस्टर्ब नहीं होगा बीच में रीडिंग में, ठीक है। बस करंट एनर्जी क्या है मेरे व्यूवर्स के पार्टनर की, प्लीज़ प्लीज़ मुझे बताएं मेरे व्यूवर्स के पार्टनर की करंट एनर्जी क्या है, व्यूवर्स के पार्टनर की करंट एनर्जी क्या है। Okay, bottom of the deck से है, uh, seven of wands. All right, so let's see guys, देखते हैं क्या एनर्जीज आई हैं। सबसे पहले इन दो कार्ड्स को हम देखेंगे। पहला कार्ड है एनवी और दूसरा कार्ड है rest and rejuvenation. Okay, so I feel कि आपके पार्टनर आपसे बहुत ज़्यादा जेलिस फील कर रहे हैं अभी राइट नाउ। ये एनर्जी आई है, बहुत ज़्यादा जेलिस फील कर रहे हैं। मे बी खुद को शांत रखने की कोशिश कर रहे हैं। देखो ये ना आ, आपको देख देख करके रह नहीं पा रहे हैं, आपके पास आने के मतलब अपने आप को ना कंट्रोल कर रहे हैं। रेस्टेड रेजुवेशन का कार्ड ये बताता है, ये आपके पास आना चाहते हैं, ठीक है, बट ये अपने आप को कंट्रोल कर रहे हैं, जेलस फील कर रहे हैं। जेलस इन द सेंस आप आ, कोई पिक्स अपलोड कर रहे हो, अपनी लाइफ में खुश हो, इनको ऐसा लग रहा है कि आ, आप इनमें इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे, इन्हें इग्नोर कर रहे हो, ये चीज़ें इन्हें अच्छी नहीं लग रही, कहीं ना कहीं चीज़ें इन्हें ट्रिगर कर रही है। ये आपके पास आना चाहते हैं बट बहुत ज़्यादा खुद की एनर्जीज को इन्होंने कंट्रोल किया हुआ है। दूसरी बात, ऐसा भी हो सकता है गाइस कि आपके रिश्ते में कुछ ऐसे लोग हैं जो कि बुरी नज़र डालते हैं आपके रिश्ते में, बट स्टिल यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, जो आप INNER WORK कर रहे हो ना, वो इनकी इफेक्ट नहीं पड़ने दे रहा आपके रिश्ते में, ठीक है। अभी भी चीज़ें काफ़ी अच्छी, अगर सेपरेशन में हो ना तब भी मैं बोल सकती हूँ कि चीज़ें अभी भी काफ़ी अच्छी हैं, सिर्फ और सिर्फ आपके पॉजिटिव रहने की वजह से। Number twenty and nineteen, ninety twenty ये नंबर है यहाँ पर आपके लिए, ओके। लेट्स सी गाइस और क्या एनर्जीज हैं यहाँ से देखते हैं। पहला कार्ड है <clears throat> consciousness, isolation, letting go, okay, और यहाँ पर थंडरबोल्ट, ओके। आई फील आपसे ब्रेकअप हुआ इनका या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, कुछ भी हुआ, बट आई फील कि आप दोनों सेपरेशन में हो, अलग हो, ब्रेकअप हो चुका है, चीज़ें बहुत ज़्यादा ख़राब है आपके आपके हिसाब से, बट मुझे नहीं लगता एनर्जी जिस हिसाब से देखा, आई फील कि आपने रिश्ता ख़राब हुआ, चीज़ें ख़राब हुई, ब्रेकअप हुआ, सेपरेशन हुआ, लड़ाई झगड़े हुए, मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई, बट इट्स ओके। अभी आपने अपनी एनर्जीज़ को बैलेंस करके इस रिश्ते को भी कहीं ना कहीं संभाल करके रखा हुआ है। और ये जो चीज़ें हुई है ना, ये टावर का कार्ड है एक्चुअली, ये जो चीज़ें हुई है ना, ये कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस के लिए हुई हैं, ठीक है। दूसरा, आपके पार्टनर की करंट एनर्जी भी यही है, इनकी लाइफ में भी ऐसा हो रहा है कि जो चीज़ें इनकी लाइफ में नहीं होनी चाहिए ना, जो कि इनको नुकसान पहुंचा सकती है, जो इनके लिए अच्छी नहीं है, वो चीज़ें कहीं ना कहीं धीरे करके छूट रही हैं इनकी लाइफ से, ठीक है, निकल रही हैं बाहर। और दूसरी बात यहाँ पर ये है कि आपके जो पार्टनर है ना, बहुत कोशिश कर रहे हैं आ, आपको लेट गो करने की, बहुत कोशिश कर रहे हैं आपको भूलने की, बहुत कोशिश कर रहे हैं आपके ऊपर इनका ध्यान ना जाए, आपकी यादें ना आए, बट ये ऐसा कर नहीं पा रहे हैं, ठीक है। काफ़ी अकेला महसूस करें, लाइक मैंने बोला जेलस फील कर रहे हैं, यहाँ पर है एनर्जी आइसोलेशन की, बहुत अकेला फील कर रहे हो, जिस तरीके से रो रहे हो, तो अकेलेपन में बहुत तकलीफ़ में, बहुत दर्द में है।
ठीक है, बहुत दर्द में है। इन्हें नहीं समझ में आ रहा क्या करूँ क्या ना करूँ, परेशान हैं, अकेले पड़ चुके हैं, अकेला रहना नहीं चाहते हैं, बहुत अकेला फील हो रहा है, आपको भूलना चाहते हैं, लेट गो करना चाहते हैं, आपकी यादों से निकलना चाहते हैं, बट इनसे वो भी नहीं हो रहा। ये भी हो सकता है कि पास्ट के, पास्ट में जो चीज़ें ख़राब हुई हैं, ये चाहते हैं कि वो चीज़ें, काश वो चीज़ें सारी आप भी भूल जाओ, ये भी भूल जाओ और एक नई शुरुआत करें। ऐसी भी एनर्जी है यहाँ पर इनकी। सो यस, काफ़ी पेन में है, जेलस फील करते हैं, यस ये आपसे जेलस फील करते हैं और आपको देख देख करके ट्रिगर भी होते हैं, आ, दूर नहीं रह पा रहे हैं आपसे, ये एनर्जी है, दूर नहीं रह पा रहे हैं आपसे। लेट्स सी, यहाँ से देखते हैं। The chariot, the hermit, again isolation वाली एनर्जी, हर्मिट इनको समझ में नहीं आ रहा, the magician and the empress, wow very nice. यहाँ पर जो साइन है वो बता देती हूँ मैं आपको। यहाँ पर कैंसर यानी कि कर्क राशि बहुत स्ट्रॉन्ग है, वर्गो कन्या राशि बहुत स्ट्रॉन्ग है और साइन सारे हैं। जब मजिशियन का कार्ड है वहाँ पर साइन सारे ही होते हैं, बट जो स्पेशल है वो मैं बता रही हूँ जो कि स्ट्रांगली आए हैं। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या और मकर राशि भी यहाँ पर अवेलेबल है। सबसे पहली बात, मे बी हो सकता है आप दोनों के बीच में कास्ट रिलीजन इश्यूज हो, एज डिफरेंस हो, बट स्टिल कुछ भी इश्यूज हो, ये भी हो सकता है इस इंसान के अंदर ईगो बहुत है, ठीक है, ईगोस्टिक है ये। आ, ये इंसान को ना ईगो और सेल्फ रिस्पेक्ट में फ़र्क करना नहीं आ रहा। ये सेल्फ रिस्पेक्ट, ये ईगो को ना सेल्फ रिस्पेक्ट समझ रहे हैं, ठीक है, ऐसा मुझे लग रहा है। ये काफ़ी अकेला महसूस कर रहे हैं, कोई ना कोई क्लियरिटी ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, बट इनको कोई क्लियरिटी नहीं मिल रही है गाइस, ठीक है। You know like ये कोई रास्ता ढूंढ रहे हैं इस अकेलेपन की एनर्जी से निकलने के लिए, बट वही और मैजिशियन का कार्ड यहाँ पर ये बताता है ये आपको बहुत याद करते हैं, ठीक है, आपको मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, इनडायरेक्टली आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। जब आपको बहुत याद करेंगे तो यस डेफिनेटली वो एनर्जी तो कहीं तो जाएगी, टकराएगी तो आपके, आप तक आएगी, तो you know आपको इनडायरेक्टली मैनिफेस्ट कर रहे हैं ये। और दूसरी बात यहाँ पर ये है कि इस इंसान के दिमाग में दो तरीके के थॉट्स हैं, आपको लेकर के पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है, ठीक है। <clears throat> तो कुछ ऐसे थॉट्स भी हैं और हो सकता है ये थोड़े से शक के मिजाज के हों, शक वगैरह करते हों आपके ऊपर, ये भी हो सकता है। सबके लो, सब लोगों के लिए नहीं है ये मैसेज, किसी किसी के लिए है, बट स्टिल आप इन्हें बड़े ही बहुत ही खूबसूरत लगते हो, बहुत प्यारे लगते हो, बहुत समझदार लगते हो, एक मैरिज मटेरियल की तरह ये आपको देखते हैं। अगर आप गर्ल हो तो आपको एज अ वाइफ ये देखते हैं और ये चाहते हैं कि आप इनकी वाइफ बनो। अगर आप बॉय हो तो ये चाहते हैं कि आप इनके हस्बैंड बनो, बिकॉज एक मैरिज मटेरियल की तरह ये आपको देखते हैं।
और बहुत खूबसूरत हो, समझदार हो और इस चीज़ को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट भी करते हैं। अगर आपने देखा होगा बॉटम ऑफ द डेक से कार्ड अप्रिशिएशन का, सो यस, ये बहुत अप्रिशिएट करते हैं आपकी खूबसूरती को, आपकी समझदारी को, आपकी लॉयल्टी को, आपकी ज़ुबान के जो आप पक्के हो उस चीज़ को, ऑनेस्टी जो है आपके अंदर, वो चीज़ कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं। तो यस, um, आप जितने लॉयल हो, सच बोलते हो और इन सारी चीज़ों को देखते हुए ये चाहते हैं कि आप इनकी वाइफ या फिर इनके हस्बैंड बनो, ठीक है। अप्रिशिएट करते हैं बहुत ज़्यादा। बर्डन, यहाँ पर बर्डन की एनर्जी थी, यस, बहुत ज़्यादा टेंशन लेते हैं, आ, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, ओवर थिंक करते हैं बहुत ज़्यादा और अपने मन में ही कुछ भी सोचते रहते हैं दिमाग में और फिर इनको लगता है कि यही है सच्चाई। मे बी इनको कभी-कभी लगता है कि आप इनसे प्यार ही नहीं करते हो, ये भी इनके दिमाग का एक थॉट है, ठीक है। कभी-कभी शक करते हैं अपने आप ही, बिना मतलब का बर्डन ये लेते हैं अपने दिमाग में सोच सोच करके और अपने लिए चैलेंजेस ये खुद खड़े करते हैं। मे भी हो सकता है आपने इन्हें ब्लॉक किया हो या इन्होंने आपको ब्लॉक किया हो, ये भी हो सकता है, बट ये अपने लिए चैलेंजेस खुद ही खड़े करते हैं और फिर खुद ही उनसे अकेले लड़ते हैं। ये कुछ ऐसी एनर्जी है यहाँ पर, खुद ही चीज़ें ख़राब करते हैं और खुद ही खुद ही फिर परेशान होते रहते हैं। तो ऐसी कुछ इनकी एनर्जी यहाँ पर निकल कर के आई है। लेट्स सी गाइस, आपके लिए एंजल आंसर्स देख लेते हैं आज, है ना। आज एंजल आंसर्स देखेंगे सिर्फ हम, और लेट्स सी क्या है एंजल। आपका अगर मन में कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हो गाइस, ठीक है। अगर कोई भी सवाल है आप पूछ सकते हो एंजल से। मैं तीन कार्ड्स निकालूंगी यहाँ पर, ओके। सो लेट्स सी, देखते हैं एंजल्स आपसे क्या कहना चाहती हैं। यहाँ पर है कॉम्प्रोमाइज़, यहाँ पर है रिकंसाइडर और यहाँ पर है big happy changes, okay. So यहाँ पर डोंट स्टॉप का भी कार्ड है। तो एंजल्स यहाँ पर आपको ये बोल रही है गाइस, आपको ये गाइड करने की कोशिश कर रही है, अगर लाइफ में आपको बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ेस करने पड़े हैं ना तो आपको जस्टिस मिलने वाला है। और दूसरी बात ये है कि अगर आगे आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े तो आप कर लीजिए, फ़ायदे में रहोगे, कोई नुकसान नहीं होगा आपको, ठीक है। दूसरी बात, कोई भी फैसला लो, कोई भी डिसीज़न लो, सोच समझ करके लेना। आ, दो बार तो कम से कम जो भी डिसीज़न लो उसके ऊपर दो बार तो एक बार सोचना ज़रूर ध्यान से, ठीक है, और फिर कोई डिसीज़न लेना। दूसरा, यहाँ पर एंजल आपको बताना चाहती है कि आपकी लाइफ में बिग हैप्पी चेंजेस आने वाले हैं। कंग्रेचुलेशन गाइस। तो एंजल्स यहाँ पर बोल रही है आपकी लाइफ में कुछ हैप्पी बिग हैप्पी चेंजेस आने वाले हैं, बड़े चेंजेस, हैप्पी चेंजेस, ओके, खुशियों भरे चेंजेस आने वाले हैं। कुछ लोग जस्टिस मांगे तो उन्हें जस्टिस मिल रहा है, ठीक है, और जो भी आपकी विश रही है वो पूरी होने वाली है फिर किसी भी तरीके से, बट ये है कि यूनिवर्स एंजल्स आपकी लाइफ में खुशियाँ भेज रहे हैं, okay. So thank you so much guys, ये थी आप लोगों के लिए एक छोटी सी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट की हो, आई होप आपको पसंद आई हो।
अगर आपसे रेजोनेट की है, आपको पसंद आई है तो आ, मुझे बताइएगा ज़रूर, लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.